Hello friends, welcome to our channel Erick computer. मेरा नाम है vipin giri। आज मैं आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने RAM को diagnose कर सकते हैं। कई बार हमारा सिस्टम प्रॉपर वर्क नहीं करता है, सिस्टम हैंग होता है या कोई टास्क अचानक ही चलते चलते बंद हो जाता है या सडनली ब्लू स्क्रीन आ जाती है स्क्रीन पे, जिससे हमको लगता है कि हमारे सिस्टम का RAM में प्रॉब्लम है। तो कैसे आप diagnose करेंगे कि आपके सिस्टम में ram problem है या नहीं, वो हम इस टूल के माध्यम से इस video में जानेंगे। इस टूल का नाम है Windows Memory Diagnostic Tool। ये हमारे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का ही एक हिडन टूल है। तो इस टूल का कैसे हम यूज़ करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम अपना Run Command ओपन करेंगे, विंडोज़ प्लस आर। यहाँ पर Run Command हम टाइप करेंगे M D S C H E D dot E X E और ओके पे क्लिक कर देंगे। हमारे सामने टूल ओपन हो जाएगा, Windows Memory Diagnostic Tool, check your computer for memory problem. यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन है, restart now, click and problem recommended, या दूसरा ऑप्शन है check for problem the next time. यानी कि आप अगर आप रिस्टार्ट करना चाहें तो ये सिस्टम रिस्टार्ट होकर अभी आपके सिस्टम को diagnose करना स्टार्ट कर देगा, या आप नेक्स्ट टाइम जब भी सिस्टम को रिस्टार्ट करेंगे ये ऑटोमेटिकली इस ये टूल वर्क करेगा और आपकी memory को diagnose करेगा।
हम रिस्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद हमारा सिस्टम रिस्टार्ट होगा। जैसे रिस्टार्ट होने के बाद जो हमारे फर्स्ट इंटरफेस आएगा वो कुछ इस तरह का आएगा, memory diagnose सिस्टम का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Windows is checking for memory problem. ये हमारे विंडोज़ की जो memory है RAM की, उसको प्रॉब्लम को चेक कर रहा है। ये दो पार्ट में, अ, RAM को चेक करेगा। इसके बाद आप नीचे देख सकते हैं स्टेटस। तो स्टेटस में अभी लिखा आ रहा है no problem have been detected, यानी कि अभी तक हमारे RAM में कोई प्रॉब्लम डिटेक्ट नहीं हुई है। ये प्रोसेस चलने के बाद आपका सिस्टम नॉर्मल कंडीशन की तरह जैसे नॉर्मल ऑन होता है वैसे ऑन हो जाएगा, रिस्टार्ट होकर वापस ऑन हो जाएगा।
तो यहाँ पर हमारा सिस्टम रिस्टार्ट होकर आ चुका है। अब हम अपने रिजल्ट को देखेंगे, जो हमने memory diagnostic tool को रन किया था वो फेल हुआ या पास। उसको कैसे जानेंगे कि हमारा जो टूल है उसने ठीक से वर्क किया नहीं, क्योंकि अगर फेल हुआ तो कोई ना कोई एरर दिया होगा, या पास होगा तो कुछ ना पास की इंफॉर्मेशन आई होगी। तो उसको जानने के लिए हमें अगेन एक और टूल हमें विंडोज़ ने प्रोवाइड किया है जिसका नाम है इवेंट व्यूअर, जिसके माध्यम से हम जान सकते हैं हमारे सिस्टम में जो भी इवेंट होते हैं वहाँ पर उनकी इंफॉर्मेशन होती है। तो अभी हमने जो memory diagnostic tool का इवेंट किया है तो इवेंट व्यूअर में भी इस टूल का जो अभी हमने वर्क किया है उसका रिजल्ट होगा। तो उसके लिए अगेन हम विंडोज़ आर प्रेस करेंगे, Run Command में जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे event dot eventvwr.msc।
और एंटर पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमारे सामने जो इवेंट वीवर है ये चार्ट ओपन होके आ जाएगा। तो मैं बड़ा कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप राइट लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, यहाँ पर विंडोज़ लॉग फाइल, आपको इसको एक्सटेट करना है एरो के निशान पे। इसके बाद आपके सिस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद देखेंगे आपके राइट साइड में जितने भी इवेंट हैं उसकी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। आप इसमें देख सकते हैं हमारा जो memory diagnostic रिजल्ट ये भी यहाँ पर शो कर रहा है। अगर आपको ये रिजल्ट यहाँ पर शो ना हो तो इसको आप फाइंड भी कर सकते हैं। आपको फाइंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर टाइप करना है memory diagnostic. तो फाइंड वर्ड में आपको लिखना है memory diagnostic without space दिए। इसके बाद आप जस्ट इसको फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आपके सामने रिजल्ट फाइंड होकर आ जाएगा। तो ये रिजल्ट ऑलरेडी मेरे सामने यहाँ पर आ चुका है। तो आप इस रिजल्ट पर memory diagnostic रिजल्ट पर डबल क्लिक करेंगे, इसको सिलेक्ट करके डबल क्लिक ओपन करेंगे तो यहाँ पर इसकी जो रिजल्ट है वो शो ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट ध्यान देने वाली बात है लेवल। अगर लेवल के आगे इन्फॉर्मेशन लिखा है तो इसका मतलब आपका सिस्टम की जो RAM है वो ओके। अगर अदरवाइज नहीं तो यहाँ पर अलर्ट लिखा रहता या इशू वार्निंग कुछ इस टाइप का यहाँ पर लिखा रहता। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर डिटेल्स का ऑप्शन है, आप डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंप्लीशन टाइप लिखा हुआ है। तो कंप्लीशन टाइप हमारा यहाँ पर पास है। अगर आपके RAM में कोई प्रॉब्लम होती तो यहाँ पर फेल लिखा होता। अगर आपके सिस्टम में दो RAM लगी हुई हैं तो उन दो RAM को आप कैसे टेस्ट करेंगे? मेथड यही है टेस्ट करने का, बट आपकी एक RAM में प्रॉब्लम है, एक RAM ओके है, तो उसको कैसे टेस्ट करेंगे? तो उसके लिए आप सिंगल सिंगल RAM करके यही प्रोसेस अप्लाई कीजिए। यानी कि आप पहले एक RAM लगाइए, फिर आप इसी डायग्नोस्टिक टूल को रन कीजिए, इसका रिजल्ट देखिए, पास है तो वो RAM आपकी ओके। इसके बाद आप नेक्स्ट RAM को लगाइए, नेक्स्ट RAM को लगाने के बाद आप सेम प्रोसेस चलाइए। इस तरह से आप अपनी सिस्टम की दोनों RAM को चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.